हेलो एवरीवन, आज है 8 फरवरी और आज इस वीडियो में बात करेंगे Zomato के बारे में। 10% की तेजी दिखा रहा है Zomato और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो अभी दो दिन पहले ही Zomato के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था। शेयर तब 47 रुपीज़ का था और मैंने कहा था कि 50 रुपए के नीचे मुझे Zomato का शेयर महंगा नहीं लगता है, खरीदारी के बेहतर मौके हैं। पेटीएम ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, पेटीएम ने अच्छा रिजल्ट्स दिखाया Q3 का, Zomato भी शायद उसी तर्ज पर चल सकता है। और उसको लेकर भैया Zomato के जो सीईओ है उन्होंने हिंट भी दिया था। अगर आप देखो तो जो दीपेंद्र गोयल है उन्होंने कहा था कि bit late to the party. जो पेटीएम के जो नतीजे आए थे उसके कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ये चीज़ कही थी। जो पेटीएम एबिटा पॉजिटिव हो गए थे उसके कंटेक्स्ट में Zomato के जो सीईओ है दीपेंद्र गोयल, उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट था। तो मार्केट ये मान रहा है कि कल जब Zomato के नतीजे आएंगे तो नतीजे अच्छे होंगे। वीडियो में हम उसके बारे में बातचीत भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Zomato का शेयर पिछले दो दिनों में आग की तरह तेजी दिखा रहा है। दो दिन पहले ही मेरा वीडियो था जब ये 47 रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा था, मैंने कहा था कि मौके बन रहे हैं बाइंग के, और दो दिनों में ये 47 से 54 पे पहुंच चुका है। अच्छी खासी रफ्तार पकड़ी है इसने और जाहिर सी बात है उसका एक बहुत बड़ा जो रीज़न है, पहला रीज़न तो यही था कि जो हिंट आई थी इनकी तरफ से कि भैया हम पार्टी में लेट हो चुके हैं, लेकिन इसका मतलब यह है कि वो आ रहे हैं पार्टी में। दूसरी जो बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल कर आई है वो ये है कि ब्रोकरेज हाउस की अब पॉजिटिव कमेंट्री आ रही है। मोतीलाल ओसवाल की यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन है और 24% का जो जंप है वो यहाँ पर Zomato में देख रहे हैं। उनका कहना है कि strong large footprint makes Zomato a key contender to benefit from the immense potential in food delivery industry. And brokerage firm जो मोतीलाल ओसवाल है उनकी खरीदारी की रिकमेंडेशन है sixty seven sorry sixty seven rupees का इन्होंने यहाँ पर टारगेट दिया है। उसके अलावा Zomato हम सब जानते हैं कि ब्लिंकिट भी इन्हीं का है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि its food delivery gross order value grow by 23% year on year base. और यहाँ पर बात हो रही है इनका जो हाइपर बिजनेस है ब्लिंकिट, उसके यहाँ पर बात हो रही है, जो कि अच्छी बात है। लेकिन सिर्फ मोतीलाल ओसवाल ही नहीं, एक बहुत बड़ा प्लेयर है CLSA, उनका भी मानना है कि जो अक्टूबर दिसंबर का अर्निंग है वो अच्छा हो सकता है। 42% की अपसाइड वो यहाँ से देख रहे हैं Zomato में। और डेफिनेटली जब ऐसी कमेंट्री आती है बड़े-बड़े दिग्गज ब्रोकरेज हाउसेस की, तो कहीं ना कहीं मार्केट सेंटिमेंट है वो चेंज होता हुआ हमें नजर आता है। यहाँ पर अगर आप देखो तो उन्होंने 70 रुपए का टारगेट दिया है, उनकी बाय रिकमेंडेशन है वो, वो, वो यहाँ पर बुलिश दिखाई दे रहे हैं।
जो कि देखा जाए तो बहुत अच्छी बात है। हमने देखा कि किस तरीके से पेटीएम के नतीजे आए, एबिटा पॉजिटिव हो गए और बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ ली, और वो भी तीन दिनों के अंदर ही। अगर आप देखो 524 से 680 पर आ चुका है पेटीएम का शेयर और आज पेटीएम 15% तक दौड़ चुका है। अच्छी खासी रफ्तार पेटीएम में देखने को मिली और Zomato भी उसी तर्ज पर आज 10% की तेजी दिखाता हुआ हमें नजर भी आया। Zomato देखा जाए तो लार्ज कैप कंपनी है, पैंतालीस हजार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम बीएसई में देखें तो तकरीबन दो करोड़ चौंतीस लाख से भी ज्यादा के देखने को मिले और एनएसई में 26 करोड़ से भी ज्यादा के वॉल्यूम, बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर अभी ट्रेड हो रहे हैं। सितंबर क्वार्टर में 250 करोड़ का लॉस हुआ था इन्हें। इससे पहले पिछले साल सितंबर में 400 करोड़ से भी ज्यादा का लॉस था। अब यहाँ पर दिसंबर के नतीजे कल आने वाले हैं, कल बहुत बड़ा दिन है इनके लिए। और जिस तरीके से पेटीएम में चीज़ें टर्न अराउंड होती नजर आई, अब लोग Zomato से भी यही चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। Zomato अगर हम बात करने जाए कंपनी को लेकर तो कंपनी में according to money control user 15% लोग कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदो, खरीदारी करिए, बने रहो। पहली चीज़ मेरी बेचने की सलाह नहीं है, बल्कि मुझे लगता है कि मौके बनेंगे यहाँ पर। कंपनी की अगर आप बात करो तो यहाँ पर इनके जो रेवेन्यू है वो लगातार बढ़ते हुए नजर आए। फाइनेंशियल ईयर 2022 में पूरे साल में सबसे हाईएस्ट 3611 करोड़ का रेवेन्यू रहा और अभी ये और बढ़ेंगे, क्योंकि लास्ट क्वार्टर में 1600 करोड़ का रेवेन्यू मतलब 6000 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कंपनी 2023 में क्लॉक करेगी, अगर इसी रफ्तार से भी बढ़ते रहे तो, जो कि एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है कि रेवेन्यू बढ़ते नजर आएंगे यहाँ पर। क्योंकि दिसंबर क्वार्टर जाहिर सी बात है फेस्टिवल सीजन था, कई सारे इवेंट्स यहाँ पर हुए थे दिसंबर क्वार्टर में, जिसका फायदा कहीं ना कहीं Zomato को हुआ है। इनकी ऑर्डर साइज बढ़ी है, ऑर्डर वैल्यू बढ़ी है यहाँ पर। कंपनी के बारे में अगर बात करें तो भैया प्रॉफिट भी कुछ था ही नहीं, अब तक कंपनी लॉस में ही है, बिल्कुल पेटीएम की तरह ये भी लगातार लॉस में ही है। और देखना इंटरेस्टिंग होगा कि चीज़ें टर्न अराउंड होती है कि नहीं। और कल इनके नतीजे आने वाले हैं, नाइन्थ फरवरी कल नतीजे हैं इनके, और कल बहुत बड़ा दिन है Zomato के लिए कि कैसे नतीजे आते हैं और उसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। Zomato को लेकर देखा जाए तो अभी इनका 71% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो अकॉर्डिंग टू टिकर टैप। और कंपनी के बारे में शेयर होल्डिंग में देखा जाए तो प्रमोटर के पास यहाँ पर ऐसे में कोई होल्डिंग होती नहीं है। सेम हाल आपको पेटीएम में भी देखने को मिल जाएगा। म्यूचुअल फंड के पास 5.59% की होल्डिंग है, 1.84% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, एफआईएल्स के पास 56.74% की होल्डिंग है। जनरली स्टार्टअप्स में हम देखते हैं कि भैया फॉरेन वाले काफ़ी पैसा लगाते हैं, कई सारे फंड हाउसेस होते हैं जो यहाँ पर खरीदारी करते हुए हमें नजर आते हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर 35.82% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 6.33% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल Zomato को लेकर मैं इतना ही कहूंगा कि डेफिनेटली कंपनी अच्छी है। और यहाँ पर अगर आप देखो फूड डिलीवरी में तो दो कंपनियां का राज चल रहा है, Zomato और स्विगी। Zomato का आईपीओ आया, काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला, शेयर ने बहुत अच्छी तेजी दिखाई, लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे तो Zomato का शेयर लगातार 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 टूटता हुआ हमें नजर आया और अब कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बना रहा है जहां से ये ऊपर उठने की कोशिश करेगा। दूसरी बात स्विगी, स्विगी भी अपना आईपीओ प्लान कर रही है, ठीक है, स्विगी भी अपना आईपीओ प्लान कर रही है और स्विगी का आईपीओ प्राइस क्या होगा, उसका क्या परफॉर्मेंस रहेगा, वो तो जब आएगा तब हम डिस्कस करेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि स्विगी का आईपीओ आना भी कहीं ना कहीं Zomato के लिए एक अच्छा साबित होगा, क्योंकि स्विगी का प्राइस बैंड क्या होगा आईपीओ का वो भी देखना रहेगा कि वह स्विगी कौन से प्राइस पे अपना आईपीओ लेकर आ रही है और Zomato तब कौन से प्राइस पर ट्रेड कर रहा है। Zomato अगर वाकई में प्रॉफिट में आ जाते हैं, जो कि प्रॉफिट में मेरे हिसाब से नहीं आएंगे, लेकिन इबिटा पॉजिटिव होने के चांसेस है, जैसे कि पेटीएम के, के केस में हमें देखने को मिला कि पेटीएम ने लॉस तो किया है 390 करोड़ का, लेकिन एटलीस्ट एबिटा पॉजिटिव हो चुके हैं। सेम केस मुझे Zomato के साथ भी लग रहा है कि एटलीस्ट एबिटा पॉजिटिव होने के चांसेस Zomato के ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। और दूसरी बात यह है कि कंपनी ने जो अभी डिस्काउंट वगैरह वो थोड़े से कम कर दिए ज़रूर हैं। और दूसरी बात, कंपनी काफ़ी कुछ कर रही है। अभी इन्होंने गोल्ड मेंबरशिप भी लेकर आए हैं, जो कि काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। पहले भी था, बाद में उन्होंने पता नहीं क्यों कैंसिल किया था, अब दोबारा से उस चीज़ को लेकर आ रहे हैं। तो अभी के लिए Zomato डेफिनेटली कंपनी का कल काफ़ी बड़ा दिन है, खरीदारी करी है तो पहली चीज़ बने रही है, यहाँ पर बेचने की ज़रूरत नहीं है। और जो अंदेशा अगर मैनेजमेंट ने दिया था, जो उन्होंने कहा था कि भैया हम थोड़े से लेट हो चुके हैं पार्टी में, अगर वाकई में सही हो गया तो बहुत अच्छी बात है, मार्केट उस चीज़ को फैक्टर कर रहा है और यही वजह है कि दो दिन में तेज़ी देखने को मिली है। लेकिन अगर मान लो कि जैसा इन्होंने अंदेशा दिया था वैसा नहीं हुआ, तो जो तेज़ी आई है वो थोड़ी बहुत पीछे छुन इनसे इनसे छिन भी सकती है। तो अभी के लिए मैं मानता हूँ कि चीज़ें पॉजिटिव ही होगी, तो खरीदारी करिए, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, मुझे लगता है कि हाँ, अभी भी जब तक शेयर आपको साठ रुपये के नीचे मिल रहा है Zomato का, खरीदारी के मौके बनेंगे, लेकिन किसी एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स खरीद के अभी मत बैठ जाइएगा, थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करिएगा, ताकि अगर इन केस अगर गिरावट आती है तो आप नीचे के लेवल पर थोड़ी सी और क्वांटिटी ऐड कर पाए। मैंने पहले भी कहा था कि 50 के नीचे का जो लेवल है वो मुझे कंफर्टेबल लगता है खरीदारी के लिए, अगर वहाँ पर आता है तो आप खरीदारी डेफिनेटली कर सकते हो, और कई बार वो वहाँ पर गया भी है और मौका बना भी है बाइंग का। अभी 50 से ऊपर है तो थोड़ा सा रिस्क यहाँ से ज़्यादा है, तो इसलिए थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करने की बात करूंगा। बाकी की जो क्वांटिटी है वो पचास रुपये के नीचे जाए वही तब खरीदारी के मौके बनेंगे। साथ में डिस्क्लेमर और भी जोड़ दूं कि रिस्की कंपनी है, बहुत कुछ डिपेंड करता है कि लॉन्ग टर्म में कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाए, उस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो अगेन कहूंगा कि अगर आप उस रिस्क को लेने के लिए तैयार हो तो ही यहाँ पर बाय करिएगा। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Zomato के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.